आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi friends, यहाँ प्रश्न में दे रखा है व्यंजक x गुणे y स्क्वायर में दोनों चरों x तथा y का मान 20% कम हो जाता है, तो इसके कारण व्यंजक का मान कितने प्रतिशत कम हो जाएगा। देखिए बहुत ही आसान सा प्रश्न मुझे दिया हुआ है। यहाँ पर हम देखते हैं इसको कैसे करेंगे। यहाँ पर मेरा व्यंजक क्या दे रखा था, xy स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ पर बोल रखा है कि दो चर कौन कौन से हैं, x और y, ठीक है, और इन दोनों में ही कितना कमी हो रही है, 20% की दोनों में ही कमी होती है, ठीक है। तो अगर ये 20% लिखा है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, बीस बटे सौ, यानी कि एक बटे पाँच, और क्योंकि ये कमी है मुझे पता है, तो देखिए यहाँ पर अगर मैं कहूँ कि ये प्रारंभ में अगर ये जो चर था ये कितनी थी, उसकी वैल्यू पाँच इकाई थी, तो ये एक मुझे क्या बता रहा है, ये एक इकाई की कमी हो रही है, ठीक है, मैं ये बोल सकता हूँ, ठीक। तो ये वैल्यू मेरी क्या आ जाएगी, अगर मैं x गुणे y स्क्वायर लिखना चाहूँ तो इसको मैं लिखूँगा x गुणे y गुणे y, ठीक है। तो देखिए मैं प्रारंभ की वैल्यू दोनों की और अंतिम वैल्यू देखूंगा, तो देखिए क्योंकि ये वैल्यू क्या है, x है एक, तो x के लिए पहले वैल्यू कितनी थी, पाँच थी अगर, तो बाद में कितनी हो जाएगी, एक की कमी होगी यानी पाँच माइनस एक, तो यह आ जाएगी चार। अगर y के लिए देखूं ये क्या होगी, पहले पाँच थी, अब कितनी हो गई चार, फिर से एक क्योंकि y होगा तो ये क्या होगा, पहले पाँच थी अब क्या हो गई, चार हो गई। तो देखिए बस यहाँ तीनों के लिए अगर मुझे देखना है साथ में तो पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच तो ये आ जाएगा एक सौ पच्चीस, ठीक है, पाँच गुणे पाँच पच्चीस, पच्चीस गुणे पाँच एक सौ पच्चीस, और ये चार गुणे चार सोलह, सोलह गुणे चार ये यानी कि चौंसठ, ठीक है। तो ये वैल्यू इन दोनों के बीच का अंतर अगर मैं देखूं तो अंतर कितने का है, माइनस इकसठ का, क्योंकि पहले कितनी थी एक सौ पच्चीस थी, अब कितनी बची है, चौंसठ बची है। तो देखिए कितने प्रतिशत कम हो जाएगा, मान चाहिए है मुझे, तो देखिए ये मैं यहाँ से लिख सकता हूँ प्रतिशत कमी ये कितनी हो रही है, ये हो जाएगा इकसठ, और थी कितनी इकसठ बटे एक सौ पच्चीस, ठीक है, पहले एक सौ पच्चीस थी तो इकसठ बटे एक सौ पच्चीस, और क्योंकि प्रतिशत में चाहिए तो मैं सौ से गुणा करूँगा। इस वैल्यू को मैं क्या लिख सकता हूँ, देखिए अगर मैं यहाँ पे पच्चीस से काट दूँ तो ये कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा, और ये पाँच आ जाएगा, तो ये आ जाएगा इकसठ गुणे चार बटे पाँच। तो इसको मैंने हल किया तो ये आ गया दो सौ चौवालीस बटे पाँच, और दो सौ चौवालीस बटे पाँच को हल किया तो ये आ गया अड़तालीस दशमलव आठ प्रतिशत मेरा आंसर हो गया। तो ऑप्शन नंबर सी मेरा सही उत्तर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।